जय सिया राम। मैं हूं आचार्य संदीप, अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज जिस विषय में मैं बात करने वाला हूं, यह विषय भी काफ़ी चर्चित रहा है। कई बार लोग मुझसे सामने भी सम्मुख भी पूछते हैं और मैं सोच में पड़ जाता हूं कि ये लोग किस प्रकार की मूर्खता की बात कर रहे हैं। तो लोग उदाहरण देते हैं कि फलाने देखिए, फलाने इतने बड़े बुद्धिमान हैं, इतने बड़े पढ़े लिखे हैं और इन्होंने ऐसा ऐसा कहा है। मैं किस विषय में बात कर रहा हूं, मैं बता दूं आपसे, मैं shambook vadh पर बात कर रहा हूं। shambook vadh को लेकर के और वाल्मीकि रामायण को लेकर के, अभी तो रामचरितमानस को लेकर के भी आपने कुछ ही दिनों पहले उत्तर प्रदेश में देखा है हमारे यहाँ किस तरीके से लोकाचार चल रहा हुआ है। लेकिन जो shambook vadh है उसको लेकर के लोगों के अंदर कंफ्यूजन है और मुझसे भी जब लोग पूछते हैं तो मुझे बड़ी ग्लानि होती है कि अपने शास्त्रों को, अपने पुराणों को ना पढ़ने के कारण ही यह सारी चीज़ें उत्पन्न हो रही हैं। अपने ग्रंथों को ना पढ़ने के चलते ही ये सारी चीज़ें उत्पन्न हो रही हैं कि आपको जो कोई कुछ भी सिखा दे रहा है आप उसको मान ले रहे हैं। आज मैं बात करूंगा shambook vadh के ऊपर। पूरी वीडियो जरूर देखिएगा, तभी आपको बात समझ में आएगी, तभी आप किसी को बता सकेंगे जब कोई आपसे इस प्रकार के प्रश्न पूछेगा। निडर होकर के आप उन लोगों को अपने प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जो वो पूछते हैं उसको उनका उत्तर दीजिए। अभी जल्द ही मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, इंटरनेट पर वायरल हो रहा था बहुत तेजी से, उस पर बार बार ऐसे करके दिखाया जा रहा था, ये देखिए श्रीमद् वाल्मीकि रामायण का दूसरा भाग, और इसमें sambuk vadh लिखा हुआ है, और इसमें लिखा हुआ है जैसे ही Ram ji ने उसको पूछा कि तुम शूद्र हो, तैसे ही उसका गर्दन काट दिया गया। आपको जितना पढ़ाया जा रहा है, जितना दिखाया जा रहा है, आप उतना ही देख पाते हैं। आज मैं प्रयास करूंगा आपको सच्चाई दिखाने की, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, तब तक मैं आपको दिखाता हूं। बगल में आपको यहाँ दिखाई दे जाएगा कि जो मैं कहना चाहता हूं वो क्या कहना चाहता हूं। वाल्मीकि रामायण का काव्य जो है वो जिन्होंने लिखा है, जिन्होंने उसको प्रणीत किया है, उनका नाम है श्रीमद् वाल्मीकि जी। वाल्मीकि जी ने इस ग्रंथ को लिखा है, ठीक है। अब वाल्मीकि जी ने लिखा है, और यदि भगवान राम ने उस shambook को सिर्फ इतना कह देने पर कि तुम शूद्र हो, मैं तुमको मार रहा हूं, ऐसा कह करके अगर मारा होता तो उन प्रबुद्ध, उन बुद्धिमान, तथाकथित बुद्धिमान व्यक्ति से ये पूछा जाना चाहिए कि जब वो वाल्मीकि थे वो क्या थे? क्या वो शूद्र नहीं थे? अगर वो शूद्र थे तो उनको क्यों नहीं मारा गया? भगवान के जो परम मित्र थे, भिल्ल गुहों के राजा निषाद राज, उनको भगवान ने अपना मित्र समझा, उनके साथ रहे, क्यों रहे? क्या वो शूद्र नहीं थे? उनको क्यों नहीं मारा भगवान ने? सबरी अंत्यज थी, फिर भगवान ने उनके यहां क्यों खाया, क्यों नहीं उनको मारा?
आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले ये श्लोक देखिए, आपको बगल में दिखाई दे रहा होगा। कोर्थो मनीषितस्तुभ्यं स्वर्गालाभो परोथवा वराश्रयो यदर्थम तु तपस्यन्ने सुदुश्चरम। इन्होंने बताया है, बुद्धिमान तथा कथित बुद्धिमान व्यक्ति ने इंटरव्यू में मैंने देखा, उसमें बताया है कि भगवान राम ने उससे पूछा कि तुम शूद्र हो क्या, और जैसे ही मार दिया। जबकि यहाँ पर स्पष्ट आप देखेंगे, एक श्लोक आपको बताया गया, उसके पहले और उसके बाद की चीजें आपको नहीं बताई गई। पहले भगवान ने जब उस व्यक्ति शंबूक के पास वहां पहुंचे हैं तो उनसे प्रश्न पूछते हैं कि कोर्थो मनीषितस्तुभ्यम, अरे विद्वान पुरुष, आप महान पुरुष, देखिए कितने इज्जत से आधार से, तुम्हें किस वस्तु को पाने की इच्छा है जिसके लिए तुम तपस्या कर रहे हो। स्वर्ग लाभो परो अथवा, क्या आपको स्वर्ग का लाभ प्राप्त करना है, क्या आप स्वर्ग जाना चाहते हैं? अथवा वराश्रयो यदर्थम तो तपस्या नहीं सुदुश्चरम, इतना सुदुश्चर उल्टा लटक करके आप तपस्या कर रहे हो, किस कारण से कर रहे हो, क्या चाहते हैं आप? तब उसने कहा, शंबूक ने कहा कि मैं आपको बताता हूं मैं क्या चाहता हूं। अब जो शंबूक ने उत्तर दिया है ये आपको किसी ने कोट नहीं किया होगा, ना किसी ने बताया होगा। मैं आपको कहूंगा कि आप ध्यानपूर्वक आप अपने यहाँ अगर श्रीमद् वाल्मीकि रामायण आपके पास है तो उसमें भी देखिएगा। और क्या उसने कहा है, न मिथ्याहम वदे राम देवलोक जिगीषया, ये श्लोक है। शूद्रम माम विद्धि काकुत्स्थ शंबूकम नाम नामतः। उन्होंने कहा है काकुत्स्थ कुलभूषण श्री राम जी, मैं आपसे असत्य नहीं बोलूंगा, मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगा। मैं चाहता हूं कि देवलोक पर, यानी देवताओं का जो लोग है, इंद्रलोक जो है, उस पर मेरा विजय प्राप्त हो, यानी मैं उस पर चढ़ाई करके उसको जीतना चाहता हूं। ये उसके तपस्या करने का मोटिव था, उसके तपस्या करने का ये ध्येय था, ये लक्ष्य था। और उसके बाद मैं चाहता हूं कि मैं सशरीर उस स्वर्गलोक में जाऊं, सशरीर यानी बिना मरे मैं स्वर्ग जाना चाहता हूं, जो त्रिशंकु ने इच्छा की थी। आज जो त्रिशंकु की स्थिति है वो भी आप देख सकते हैं। और ये जाना चाहते थे अपने शरीर के साथ। भासतस्तस्य शूद्रस्य खड्गम सुरुचिर प्रभम। एक ब्राह्मण को जो भगवान ने मारा, आपने प्रश्न नहीं पूछा कि क्यों रावण को मारा उन्होंने, क्योंकि वो आदमी था, पापी था, इसलिए मारा, बात खत्म, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम भी ब्राह्मण हैं, पर हमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो रावण ने पाप किया था, रावण को मारा गया। उसी प्रकार आपको भी कहना चाहिए कि शूद्र ने पाप किया था, शूद्र को मारा गया, काम खत्म। वो अनाचार ही तो है। अगर आप सशरीर स्वर्ग चले जाओगे तो स्वर्ग का सारा सिस्टम बिगड़ नहीं जाएगा।
जो अपना एक पूरा नियम बना हुआ है, वो नियम की धज्जियां उड़ जाएंगी कि नहीं उड़ जाएंगी? इस पाप के कारण उनको मारा गया था। मैं चाहता हूं कि मैं सशरीर वहां पर जाऊं, इसीलिए मैं इस तपस्या को कर रहा हूं। इस कारण उसको मारा गया था। शूद्र नाम इसलिए दिया गया, जिस प्रकार सब जगह ब्राह्मण ब्राह्मणों अति दरिद्रो हम कहा गया, किसी ब्राह्मण ने तो नहीं जाकर के आपसे कहा कि ब्राह्मण को दरिद्र क्यों कहते हो? ब्राह्मणों के ऊपर कितनी बातें कही गई, किसी ब्राह्मण ने तो नहीं जाकर के कहा कि मुझे क्यों कहते हो ऐसा। ब्राह्मण थे रावण, उनको मारा गया, किसी ने नहीं। तो इस तरीके के वर्ग विभाग में आपको बांटा जा रहा है। हाथ जोड़ के निवेदन है, आप लोग इन पढ़े लिखे मूर्खों के चक्कर में ना पड़ करके स्वयं से अध्ययन करिए, स्वयं से पढ़ना चालू करिए, जानना चालू करिए, तभी आप बचेंगे। ये मेरा अनुरोध है आप सभी से। अगर वीडियो अच्छी लगी हो जरूर इसको शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए, ताकि उनको भी ये समझ में आए कि आपको किस प्रकार ठगा जा रहा है, किस प्रकार मूर्ख बनाया जा रहा है, सिर्फ शिक्षा के नाम पर, ज़्यादा पढ़े लिखे होने के नाम पर। जय सिया राम।